कि हथिया हथिया कैलन गदहवो न मिललन। तो अब तो पढ़ लिए हैं, तो अब तो ये बोल नहीं सकते हैं कि हम नहीं देखेंगे। हमको ट्रक भर के गाली देने का मन करता है इस किताब को पढ़ने के बाद। एलएसआर का बीए किया हुआ स्टूडेंट भी इससे बढ़िया लिख देगा। Nitish Kumar की तुलना शराब से करते हैं। अब ये अपमानित करने के लिए Nitish Kumar को कर रहे हैं या सम्मानित करने के लिए कर रहे हैं, ये आप तय कीजिए। ये पूरा चैप्टर मात्र तीन पेज में खत्म किया गया है और Nitish Kumar के एक ऑफिसर के एक इवेंट, एक मीटिंग के बारे में चार पेज में लिखा गया है। हो सकता है शांभवी पढ़ी लिखी अपने आप को ज़्यादा समझ रही हो, लेकिन इस पूरे किताब में एक जगह पे भी, कहीं पे भी एक शब्द भी जाति के ऊपर कुछ भी नहीं लिखा गया है। बेटी का शादी किया अपर कास्ट में, खुद शादी किया अपर कास्ट में, तो दलित बचा कहाँ से? एक और तरह का कवि और लेखक हो सकता है जिसे चिल्लर पार्टी कवि और लेखक कह सकते हैं, और ये चिल्लर पार्टी लेखक ही ये किताब में तो कम से कम है ही। तो ये एलएसआर की बेइज्जती मत कीजिए, दिल्ली यूनिवर्सिटी की बेइज्जती मत कीजिए, कलंकित मत कीजिए एलएसआर को कि हड़बड़ी में ब्याह केला होएला मशहूर, मांग के जगह भर देला कनपटिया सिंदूर। यही कनपटिया, यही सिंदूर है। एक कहावत है, खास करके बिहार में बहुत प्रसिद्ध है कि हथिया हथिया कैलन गदहवो न मिलन। हथिया हथिया तो हुआ है, कल ही हुआ है, और ये जो मिला है वो ये किताब मिली है, बिहार के गांधी Nitish Kumar. तो हमने सोचा कि चूंकि जो मंच पे थे, जब विमोचन कल इसका हुआ तो मंच पे सब बड़े बड़े लोग थे, राज्यपाल से लेके मंत्री संतरी सब थे बैठे हुए, तो सारे हाथी ही थे। और जब निकल के आई तो हमें भी लगा कि भाई इतने हाथी लोग जुट करके एक किताब को विमोचित किए हैं, और उसमें भी लेखक जो है वो Ashok Choudhary मंत्री, और ख़ास करके उनकी बेटी youngest Dalit member of parliament in India, LSR से पढ़ी हुई, डी स्कूल से पढ़ी हुई। जब हम भी डीयू में पढ़ते थे तो हम बड़े उस इच्छा से देखते थे कि वाह क्या एलएसआर कॉलेज है। तो हमें बहुत सारी तृष्णा अंदर जागी, बहुत सारी इच्छाएं जाग गई, अंदर से क्यूरियोसिटी हुई। तो हमने इस किताब को पढ़ा, और पढ़ने के बाद एक बहुत फेमस पत्रकार हैं, बिहार के ही हैं, वो जब खाकी द चैप्टर रिलीज हुआ था ना, तो उसके बाद फिर वो एक बहुत फेमस हुआ था उनका वो डायलॉग कि हम नहीं देखेंगे। तो अब तो पढ़ लिए हैं, तो अब तो ये बोल नहीं सकते हैं कि हम नहीं देखेंगे, लेकिन अगर पढ़ने से पहले पता होता ना कि किताब में जो लिखा हुआ है वही है, तो हम वो ज़रूर बोलते कि हम नहीं पढ़ेंगे इसको, बिल्कुल नहीं पढ़ेंगे इसको। और फिर जो दोबारा डायलॉग वो मारे थे कि ट्रैक्टर भर के गाली देने का मन करता है, हमको ट्रक भर के गाली देने का मन करता है इस किताब को पढ़ने के बाद।
कैसे? और सबसे बड़ा जो मुझे लगता है कि इस किताब को अगर कोई एलएसआर या डी स्कूल का प्रोफेसर या फिर एक कोई छोटा सा स्टूडेंट भी बीए का पढ़ेगा ना, इसको चार लाइन चार पेज भी पढ़ लेगा तो उसको शर्म इस बात पे आएगी कि ये किसी एलएसआर के स्टूडेंट ने लिखा है। एलएसआर का बीए किया हुआ स्टूडेंट भी इससे बढ़िया लिख देगा। उदाहरण के लिए बेसिक सा कोई रिसर्च एलएसआर में आप जाइएगा कीजिएगा, दिल्ली यूनिवर्सिटी के किसी कॉलेज में जाइएगा, अगर आप बीए की पढ़ाई कर रहे हैं तो वहाँ पे किसी भी राइटिंग का बेसिक एक नेचर बताया जाता है, जो हम लोग भी पढ़े थे। हम लोग तो छोटे मोटे कॉलेज से पढ़े थे डीयू में जब थे तो, लेकिन हमें भी बताया जाता था कि आप जब एक असाइनमेंट भी लिख रहे हैं पाँच पेज का, तो उसमें आपको फुटनोट लिखना है, आपको उसका बिब्लियोग्राफी लिखना है कि कहाँ कहाँ से आपने कौन कौन सा चीज़ पॉइंट उठाया है। इस किताब को आप देखिए शुरू से लेकर के अंत तक कहीं पे भी एक line bibliography, footnote, end note क्या होता है, कहीं कुछ है ही नहीं। तो बीए भी अगर सही से अगर Sambhavi choudhary या उनको अगर अपने एलएसआर के इज्जत का ख्याल होता तो कम से कम बिब्लियोग्राफी तो जरूर ही दे देती। और देगी भी क्या, ऐसी कहानियां इसमें है कि उसका कोई बिब्लियोग्राफी नहीं होगा। कैसे, वो सब कुछ हम आपको बताएंगे। तो पहला पॉइंट तो यही हो गया कि ना फुटनोट, ना एंड नोट, ना बिब्लियोग्राफी, ना रेफरेंस, कुछ नहीं, बस मनगढ़ंत कहानी लिख दी गई है। अब आइए इनके कुछ कुछ चैप्टर के ऊपर, और एक दो इंपॉर्टेंट पहले आपको बता देते हैं इसकी कहानी। इसमें आप अगर चैप्टर बाय चैप्टर जाइएगा, देखिएगा, तो इनका एक चैप्टर है कोसी एक आपदा करके चैप्टर है। कोसी जो बिहार में आपदा आती है उस पर इन्होंने तीसरा नंबर चैप्टर लिखा है, कोसी का आपदा प्रबंधन, Nitish Kumar की कार्यशैली का अनूठा उदाहरण। इसमें अगर आप देखेंगे तो एक घटना का जिक्र किया गया है कि उसी साल नेपाल के प्रधानमंत्री ने शपथ लिया था, बिहार में आपदा आई, बीस लाख लोग मारे गए, ये हुआ वो। हालांकि तीन पेज में पूरा का पूरा प्रबंधन, Nitish Kumar का बाढ़ प्रबंधन तीन पेज में खत्म। उसमें उस जिस घटना के बारे में बात कर रहे हैं पूरा चैप्टर आप पढ़ जाइएगा, हालांकि तीन ही पेज का है, लेकिन आपको ये नहीं पता लगेगा उसमें एक भी डेट का कहीं कोई मेंशन ही नहीं है कि किस डेट को किस महीने में किस साल में ये घटना बात हो रही है। तो ये अपने आप में अजूबे वाली बात है कि आप एक घटना के बारे में बता रहे हैं लेकिन उसका डेट वगैरह कुछ नहीं लिखा हुआ है। अब आप चले, अब ऐसे बहुत सारे उदाहरण मिल जाएंगे, भर भर के ऐसे उदाहरण मिल जाएंगे। उदाहरण के लिए एक और आप देख लीजिए, एक सौ तेईस नंबर पेज पे प्रत्यय अमृत जो बिहार सरकार के बड़े ऑफिसर हैं, उनके बारे में एक चर्चा किया गया है कि जब वो जो एक B R P N L B Bihar राज्य पुल निर्माण निगम लिमिटेड, उसको अब जब उनको सर्वे सर्वा बनाया जाता है तब वो एक मीटिंग लेते हैं और उस मीटिंग में जो भी कुछ घटना घटती है उसमें होता है कि एक दो साल के अंदर 500 पुल बनाना है। हालांकि उसके बारे में एक और कहानी बताऊंगा जो इसी किताब में है कि क्यों आखिर उन्होंने इसका जिक्र किया है। तो उस वो मीटिंग का सब कुछ बता रहे हैं कि इसमें प्रत्यय अमृत ने ये कहा, आर के सिंह ने ये कहा, उसने ये कहा, उसने कहा, लेकिन कब मीटिंग हुई इसका कोई जिक्र ही नहीं है। तो इस तरह की ये मैंने आपको दो उदाहरण दिए हैं, इससे ऐसे ऐसे आपको दर्जनों उदाहरण आपको दिख जाएंगे। और इस किताब ऐसे टेक्निकल फॉल्ट बहुत सारे, देखिए छोटी मोटी जो गलतियां होती है, मात्रा की त्रुटि, वो सब किताब में, मैंने भी किताब लिखी है, मेरी किताब में भी आपको बहुत सारी गलती मिल जाएगी। डेट में मिसिंग हो सकता है, इकहत्तर की जगह बहत्तर लिखा जाता है, उन्नीस सौ इकहत्तर की जगह उन्नीस सौ बहत्तर हो जाता है। आप डेटा दे रहे हैं तो कुछ मिसिंग होता है, ये बहुत स्तर पे होता है, लेकिन आप डेट ही नहीं डालें, ये तो बड़ा अजीब सा बात है। तो इस तरह के जो टेक्निकल फॉल्ट है ये तो है, लेकिन जो सबसे बड़ा फॉल्ट दो तीन हमें मिला इस पूरे किताब में, वो सबसे बड़ा फॉल्ट ये मिला कि एक जगह पे, मतलब आइडियोलॉजिकली अगर आप देखिएगा या फिर आप जिस स्तर से इस किताब को लिखा जाना चाहिए लिखा गया है, अगर आप देखिएगा तो पेज नंबर उनसठ पे जाइए, पेज नंबर उनसठ पर इन्होंने लिखा है, और उस लिखने में नीतीश, ये टाइटल क्या देते हैं किताब का, बिहार के गांधी। न तो गांधी शराब के पक्षधर थे, न ही Nitish Kumar पक्षधर थे। Nitish Kumar की लाख आलोचना आज होती है उनकी शराबबंदी के नियम के लिए, तो ये तो आपको मानना पड़ेगा कि शराब से आप उनकी तुलना नहीं कर सकते हैं, लेकिन ये शराब से इसकी तुलना करते हैं, Nitish Kumar की तुलना शराब से करते हैं। अब ये अपमानित करने के लिए Nitish Kumar को कर रहे हैं या सम्मानित करने के लिए कर रहे हैं, ये आप तय कीजिए। मैं वो लाइन पढ़ के सुना देता हूं आपको। लालू दर्शकों द्वारा तुरंत पसंद किए जाने वाले व्यक्ति थे, जबकि नीतीश शराब के गिलास की तरह एक चरित्र थे। गहराई का पता लगाने के लिए आपको थोड़ी देर इंतजार करने की जरूरत होती है। जैसे शराब पीने के बाद थोड़ी देर के बाद चढ़ती है, उससे कंपेयर किया जा रहा है Nitish Kumar को। अब ये Nitish Kumar का अपमान है या नहीं है, ये तो आप तय कीजिए, हमें तो लगता है, बाकी इसको लगता है नहीं लगता है, अपने अपने स्तर पे किताब पढ़ने वाले की नज़र में होता है कि उसमें क्या वो रीड कर रहा है। तो ऐसे आपको बहुत जगहों पे ऐसे उदाहरण मिलेंगे जहां पे बहुत आपत्तिजनक आपत्तिजनक तौर पे Nitish Kumar के छवि को वाहवाही करते हुए भी लेकिन धूमिल करने का प्रयास किया गया इस किताब में। उदाहरण के लिए एक बड़ा एग्जाम्पल, अब उसको आप कैसे रीड कीजिएगा आप देखिए। 123 नंबर पेज पे जो मैं बात कर रहा था आपको B R N N N L का जो बात कर रहा, पी एन एल का बात कर, बिहार राज्य पुल निर्माण निगम, जिसमें कि ग्यारह पेज का चैप्टर है ये, और ये चैप्टर जब ग्यारह पेज का है, इस ग्यारह पेज में से चार पेज अकेले सिर्फ और सिर्फ प्रत्यय अमृत के बारे में लिखा हुआ है और उस घटना के बारे में लिखा हुआ है कि कैसे प्रत्यय अमृत वाहवाही किया जा रहा है पूरा प्रत्यय अमृत का, कि बहुत सक्षम है, उन्होंने ऐसे किया वैसे किया, साल भर के अंदर पाँच सौ दो साल के अंदर पाँच सौ निर्माण पुल निर्माण का टारगेट कर दिया, पूरा कर दिया, ये पुल बना दिया, वो पुल बना दिया, सब कुछ उन्होंने किया। अब इसके पीछे दो हो सकता है कारण। एक तो ये हो सकता है कि प्रत्यय अमृत के बहुत ही करीबी हो, ये बहुत वाहवाही कर रहे हैं, क्योंकि 11 पेज के चैप्टर में चार पेज किसी एक व्यक्ति के बारे में लिख देना, उसके उस एक व्यक्ति के एक इवेंट के बारे में लिख देना अपने आप में सोचने वाली बात है। दूसरा इसके पीछे कहानी ये हो सकता है कि आप अगर खबरों को देख रहे हैं तो पिछले एक डेढ़ सालों से बिहार में पुल गिरने की घटनाएं हद से ज़्यादा बढ़ी हैं और सवाल उठाया जा रहा है कि आखिर वो कौन सा डिपार्टमेंट है, कौन से लोग हैं जो इस पुल के निर्माण में, मरम्मत में लगे हुए थे, क्योंकि पुल लगातार गिर रहे हैं। अभी पिछले दो महीने में कम से कम बीस पच्चीस पुल गिर चुके हैं। तो बिहार राज्य पुल निर्माण निगम लिमिटेड जो दो हज़ार आठ में प्रत्यय अमृत यहाँ पे आए थे, इसकी कार्यभार संभाले थे, क्या ये संभव है कि प्रत्यय अमृत के सहारे Nitish Kumar को कटघरे में खड़े करने के लिए इस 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 व्यक्ति को, इस इवेंट को, इस ऑफिसर को चार पेज किताब का दिया गया? और याद रखिएगा कि Nitish Kumar का यही, इसी किताब में अगर आप देखिएगा तो Nitish Kumar का पूरा का पूरा चैप्टर सिर्फ तीन पेज में खत्म कर दिया गया। उदाहरण के लिए अगर आप देखिएगा, सबसे छोटा चैप्टर जो इसका है वो है कोसी के ऊपर, कोसी आपदा प्रबंधन Nitish Kumar की कार्यशैली का अनूठा उदाहरण। ये पूरा चैप्टर मात्र तीन पेज में खत्म किया गया है और Nitish Kumar के एक ऑफिसर के एक इवेंट, एक मीटिंग के बारे में चार पेज में लिखा गया है। क्या मकसद इसके पीछे हो सकता है, आप समझिए। हमें तो जो लग रहा है हम खुल के नहीं बताएंगे, आप थोड़ा सा अपने दिमाग पे जोर खुद भी डालिए। इसी तरह से और भी चैप्टर हैं, आप देखिए Nitish Kumar के बचपन को चार चैप्टर में खत, चार पेज में समेट दिया गया है और प्रत्यय अमृत के एक मीटिंग को चार पेज घसीटा गया है। क्यों घसीटा गया है, सवाल उस पर बनता है। शाश्वत परंपरा का शुरुआत एक चैप्टर पूरा का पूरा है कि मतलब कंक्लूजन एक टाइप का है, इसकी ऐसी परंपरा जो कभी खत्म नहीं हो सकती है। ये बड़ा चैप्टर है, होना चाहिए, ये इसमें बहुत कुछ आना चाहिए कि क्या Nitish Kumar ने शुरू किया है, कैसे वो एक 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 लकीर खींचा है उन्होंने बिहार में या हिंदुस्तान के इतिहास में। उस चैप्टर को मात्र चार पेज में खत्म कर दिया गया और प्रत्यय अमृत को सिर्फ अकेले चार पेज दे दिया गया है इस किताब में। मकसद आपको समझना होगा। तो ये इस तरह के बहुत सारे इसमें फॉल्ट मिलेंगे, अभी और भी बहुत कुछ है। उदाहरण के लिए अब देखिए किस तरह से अपमानित किया जा रहा है इस किताब में। आप इस पूरे किताब को पढ़िए, अगर इस किताब में सौ बार Nitish Kumar का नाम लिखा गया है ना, तो सौ में से नब्बे बार Nitish Kumar नहीं, श्री Nitish Kumar नहीं, मुख्यमंत्री Nitish Kumar नहीं, आदरणीय कुछ नहीं, सीधा नीतीश। अब Ashok Choudhary और या Sambhavi choudhary, हमें तो लगता नहीं है कि दोनों में से उम्र में Nitish Kumar से बड़े हैं ताकि वो उनको सिर्फ नीतीश बोल करके इसमें संबोधित करें। हो सकता है शांभवी पढ़ी लिखी अपने आप को ज़्यादा समझ रही हो तो वो, क्योंकि है ये एलएसआर वगैरह में कल्चर है कि वहाँ पे टीचरों को नाम से पुकारा जाता है, हम लोग भी पुकारते थे, हम लोग को बोला जाता था टीचरों के द्वारा। तो ये एक संभावना अगर है तो संभवी क्लियर करे भाई। लेकिन पूरे किताब में नीतीश के नाम से संबोधित किया है, सिर्फ नीतीश, नीतीश ने ये किया, नीतीश ने वो किया, नीतीश ने वो किया। हालांकि Nitish Kumar भी हमको नहीं लगता है कभी Ashok Choudhary को सिर्फ अशोक बोल करके पुकारते होंगे। तो अपनी अपनी विचारधारा है, अपने अपने विचार हैं, उससे लोग संबंधित संबोधित करते हैं लोगों को। उसके बाद फिर अगर आप इनका देखिएगा बचपन का जो लेख है वो मात्र चा, चार पेज का वो लेख है। उस बचपन के लेख में अगर आप चार पेज में किसी व्यक्ति के बचपन को समेट देते हैं तो ये अपने आप को में सोचने वाली बात है। ऐसे आपको डिस्प्रोपोर्शनेट बहुत सारे इस किताब में मिल जाएंगे। और इस किताब की जो सबसे बड़ी कमी जो मुझे दिखी है वो कमी ये है, और क्यों ये कमी है यहीं से किताब किताब अपने आप को खोलता है। Ashok Choudhary दलित है, Sambhavi choudhary दलित है, दोनों राइटर इसके दलित हैं। और दलित के लिए कास्ट के नाम पर बिहार की राजनीति में Nitish Kumar ने इतना कुछ किया है, चाहे वो महागठबंधन महादलित बनाने की बात हो, महादलित के लिए अलग से काम करने की, महादलित आयोग बनाने की बात हो, या फिर आज पूरे देश में अगर कास्ट सेंसस के नाम पे, जातिगत जनगणना के नाम पे पूरे देश में अगर डिबेट छिड़ा हुआ है तो उसको किसी और दूसरे नाम, व्यक्ति के नाम पे आप नहीं, देखिए राजनीतिक प्रतिस्पर्धा में कोई कुछ बोल दे, लेकिन अगर आप एक तटस्थ होकर के सोचिएगा तो इस डिबेट को नेशनल डिबेट तक ला करके खड़ा करने वाले, सबसे पहला कास्ट सेंसस करने वाले, पब्लिश करने वाले तो Nitish Kumar ही हैं। लेकिन इस पूरे किताब में एक जगह पे भी, कहीं पे भी एक शब्द भी जाति के ऊपर कुछ भी नहीं लिखा गया है। अब इस किताब को पढ़ने के बाद और कास्ट के सवाल को कंप्लीटली एब्सेंट करने करते हुए देखने के बाद हमारे मन में दो तीन सवाल उठता है। या तो फिर वही, या तो ये Nitish Kumar का जाति के प्रति जो उनकी जो भी उनका कंफर्टेबल जोन है या फिर जो भी उनकी नीति है उससे एग्री नहीं करते हैं Sambhavi choudhary और Ashok Choudhary, या उसकी आलोचना नहीं करना चाहते थे, आलोचना करते चाहते हुए भी नहीं करना चाहते थे, या नहीं तो फिर Nitish Kumar खुद बोलते थे इनके बारे में, Ashok Choudhary के बारे में पब्लिकली उन्होंने बोल रखा है Nitish Kumar ने कई बार कि ये दलित थोड़ी ना है, बेटी का शादी किया अपर कास्ट में, खुद शादी किया अपर कास्ट में, तो दलित बचा कहाँ से। तो संभावना है, क्योंकि अगर आप दलित हैं, बाप बेटी दोनों दलित हैं, और उसके बावजूद एक पूरे किताब में दलित के पूरे प्रश्न को गायब कर देते हैं, जबकि गायब करने की कहीं कोई संभावना नहीं है। आज नेशनल डिबेट कास्ट सेंसस के ऊपर छिड़ा हुआ है सिर्फ और सिर्फ इसी Nitish Kumar के कारण, और उसको आप कंप्लीटली गायब कर देते हैं, सबसे बड़ी कमी। और ऐसे बहुत सारे आपको मिल जाएंगे।
बहुत फैक्चुअल एरर या फैक्चुअल डिफॉल्ट इसको कह सकते हैं, एरर भी नहीं कहेंगे। आप उदाहरण के लिए इकसठ नंबर पेज देखिए, इकसठ नंबर पेज पे ये बता रहे होते हैं कि कैसे Nitish Kumar के पिताजी कांग्रेस के काफ़ी करीबी थे, कांग्रेस से चुनाव लड़ना चाहते थे और कांग्रेस ने उनको टिकट नहीं दिया। ठीक है, यहाँ तक कहीं कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन उसके बाद ये लाइन क्या लिखते हैं वो देखिए क्या लिखते हैं, उन्हें स्थानीय चुनाव लड़ने से मना कर दिया गया था, यानी कि इनके पिताजी को, Nitish Kumar के पिताजी को, राम लखन सिंह को, उन्हें स्थानीय चुनाव लड़ने से मना कर दिया गया था और टिकट किसी ऐसे व्यक्ति को दिया गया था जो पहले कहीं दिखाई नहीं देता था, लेकिन पार्टी में उसके अच्छे संबंध थे। मैं किसकी बात कर रहे हैं, पूरा चैप्टर आप पढ़ जाइए, पूरी किताब में इस आदमी का कहीं कोई जिक्र नहीं मिलेगा। किसकी बात कर रहे हैं आप, कौन से चुनाव की बात कर रहे हैं, कहीं कोई नहीं। जबकि ये ऐसा नहीं है कि इसके लिए आपको रॉकेट साइंस समझने की जरूरत है, बहुत सिंपल सा मैथमेटिक्स है। आप गूगल सर्च कीजिए, विकीपीडिया वगैरह कहीं पे, मतलब छोटा सा रिसर्च है ये, बहुत पाँच मिनट का रिसर्च है, वो पता कर लीजिएगा कौन सा व्यक्ति था। क्योंकि उनके पिताजी, देखिए जब Nitish Kumar आए तब हरनौत से वो चुनाव लड़ते थे, लेकिन हरनौत विधानसभा क्षेत्र नहीं हुआ करता था उन्नीस सौ सतहत्तर से पहले, परिसीमन के बाद हरनौत बना। हरनौत से पहले वो बख्तियारपुर विधानसभा क्षेत्र हुआ करता था। तो बख्तियारपुर का उन्नीस सौ बावन से लेकर के उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ बासठ, सड़सठ, बहत्तर, ये चार ही तो पांच चुनाव देखना था, कौन कौन लड़े हैं, उन्हीं में से तो कोई एक होगा ना भाई। उन्नीस सौ सत्तावन के बाद इन्होंने चुनाव लड़ने का प्रयास किया, तो उन्नीस सौ सत्तावन के बाद अगर आप देखिएगा तो हर, आ, आपके आ, बख्तियारपुर विधानसभा क्षेत्र से या तो मोहम्मद सलाउद्दीन चौधरी वहां से दो बार चुनाव जीते संतावन में और बासठ में, तो या तो ये हो सकते हैं जो कि है नहीं, क्योंकि ज़्यादातर जो लड़ने का इन्होंने प्रयास किया था इनके पिताजी ने वो बासठ और सड़सठ के चुनाव में, क्योंकि कांग्रेस के प्रति क्रिटिकल थे ये, और उन्नीस सौ बासठ से कांग्रेस के विरोध की राजनीति मजबूत हुई थी बिहार में, तो कांग्रेस से ये टिकट लेना चाहते थे। कौन वहां पे जीते हैं सड़सठ में और उनहत्तर में, दो लगातार चुनाव में यहाँ पे जीते हैं धर्मवीर सिंह। धर्मवीर अलग अलग कीजिए, धर्मवीर सिंह। अब धर्मवीर सिंह के बारे में ये लिख रहे हैं कि जो पहले कहीं दिखाई नहीं देते थे लेकिन पार्टी में उसके अच्छे संबंध थे। धर्मवीर सिंह दो बार लगातार विधानसभा चुनाव जीतने के बाद वो उन्नीस सौ इकहत्तर के लोकसभा चुनाव में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनते हैं और उसके पहले बिहार सरकार में मंत्री रह चुके होते हैं। केंद्र में जाते हैं तो केंद्र सरकार के मंत्री मंत्री बनते हैं इंदिरा इंदिरा गांधी की सरकार में। और उनके बारे में ये लिख रहे हैं कि जो पहले कहीं नहीं दिखाई देते थे लेकिन पार्टी में उनके अच्छे संबंध हैं, इसलिए इनको टिकट नहीं मिला। ये दोनों लोगों के कारण ही हो सकता है। तो छोटा सा बेसिक सा रिसर्च है और ये रिसर्च को इसलिए छुपाया गया है, बकैती किया गया है, क्योंकि इसमें ना फुटनोट है, ना एंड नोट है, ना रेफरेंस है। कुछ भी कहानी गढ़ मन गढ़ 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 दीजिए, कौन देखने वाला है।
अब इस किताब को देखने के बाद जो अभी तक इतिहास हमने पढ़ा है, किताबों की लिखने की प्रक्रिया का जो इतिहास है, उसमें यही होता है कि कवि और लेखक दो तरह के होते हैं। एक कवि होते हैं जिन्हें कहते हैं जन कवि, जो लोगों की बात लिखते हैं, जैसे नागार्जुन हो गए, रेणु हो गए, जो बिहार में प्रेमचंद हो गए, जो लोगों की बात करते हैं। दूसरी होते हैं दरबारी कवि, जो राजा के बारे में लिखते हैं, आज के नेता के बारे में जो लिख रहे हैं वो दर, दरबारी कवि हुए, लेकिन वो तो अपने किताब, अपने उससे नाम से किताब लिखते हैं। और एक इस किताब को पढ़ने के बाद मेरे दिमाग में आया कि एक और तरह का कवि और लेखक हो सकता है, जिसे चिल्लर पार्टी कवि और लेखक कह सकते हैं। और ये चिल्लर पार्टी लेखक ही ये किताब में तो कम से कम है ही, कम से कम लेखक मत बनिए, कवि मत बनिए, और बनते हैं तो ये एलएसआर की बेइज्जती मत कीजिए, दिल्ली यूनिवर्सिटी की बेइज्जती मत कीजिए, कलंकित मत कीजिए एलएसआर को। और न ही आप यंगेस्ट पार्लियामेंट, भाई आप पीएचडी कर रहे हैं और ये किताब लिखिएगा, कलंकित हुआ ना एलएसआर तो। अब देखिए इसमें, और हर चैप्टर के ऊपर आप खुद देखिएगा तो हर चैप्टर के ऊपर Nitish Kumar जी का एक कोट है, छोटा सा कोट है, एक लाइन का कोट है, जैसे कि ये विफलताओं का विरासत है, इसके ऊपर इन्होंने लिख रखा है, मैंने अपने पिता से बहुत कुछ सीखा है, वे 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 वह, अब देखिए, वे वह एक सच्चे योद्धा थे। ठीक है, ये ये इतना चलता है, फॉल्टी है, शब्द एक्स्ट्रा जुड़ गया है, ये टेक्निकल एरर है। लेकिन जब आपने ये उनका वक्तव्य लिखा है Nitish Kumar का, तो ये वक्तव्य बहुत सारी किताबों में लिखा होता है, लेकिन उसमें संदर्भ लिखा होता है कि किस साल में, किस डेट में, किस जगह पे इन्होंने ये बात बोली थी। आपने कुछ नहीं लिखा है, तो कोई संदर्भ ही नहीं है किस इस किताब के अंदर। तो कहते हैं ना कि एक एक कहावत और भी है कि आ, बिहार में ही ज़्यादातर ये फेमस है, खास करके मगधी क्षेत्र में ज़्यादातर फेमस है ये ये कहावत है कि हड़बड़ी में ब्याह केला होएला मशहूर, मांग के जगह भर देला कनपटिया सिंदूर। यही कनपटिया, यही सिंदूर है। कहाँ सिंदूर, कहाँ माथा, कहाँ सरपट, सब सब आहिन गोहिन कर दिए एकदम ये किताब लिख कर करके। ऐसे और भी कहावतें हैं, आ, कुछ कहावतें जो फिट बैठता है इस किताब के ऊपर, इसके लेखक लेखक माननीय लेखकों के ऊपर, एक तो लेखक नहीं है, माननीय लेखकों के ऊपर, कि आ, थोड़े से भाषा अपमानजनक हो सकते हैं, उसके लिए पहले ही क्षमा मांग लेते हैं लेखक, लेखिका महोदय, लेखकों से, सभी से जो भी उसमें उपस्थित थे उनसे भी माफ़ी मांग लेते हैं कि अपन हवाई और दूसरों के करे दवाई। आप बने रहिए News Hunters के साथ, मिलते हैं अगले एपिसोड में फिर से कहीं हवा निकालने के लिए। नमस्कार।